सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबाए और नई नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन घंटी को दबाए हेलो दोस्तों वेलकम टू अस्टारक अस्टाटी पॉइंट आज की इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि बिहार वोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट 20 जुन को कवाएगे और क्या पिछले साल से बेहतर हो पाएगा रिजल्ट सभी चीजों की जानकारी देने वाला हूं इस व सब्सक्राइब आएगा उसको भी दवा देना ताकि समय समय पर वीडियो कलाब आप उठा पाए जैसे हम कोई डालेंगे तो चलिए जानते हैं दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि बिहार बोर्ड इंटरमेडियेट का रिया जारी हो चुका है जो काफी खराब आया है दो का मैं पिछले साल के तुलना बता दो कि पिछला साल इंटरमेडियेट का रिजल्ट 25 परसेंट आया था इसको देखते हुए दोस्तों तेंथ वालों का बहुत बड़ा खुशखवरी पिछला साल मिला था कि 50 परसेंट उसका रिजल्ट आया था और सभी का लगवग तीन सो शुखवरी परसेंट वालों को होता है तो आप लोग तेंथ वालों यार खोशी से जोंगो तो क्योंकि रिजल्ट यापका पहुत ही अच्छाने वाला है और मैं आप लोगो को बताऊंगा क्या पिछले साल से बहतर हो पाएगा रिजल्ट तो चलिये हम जानते हैं यहां प बी जुन को है तो अठारा जुन को अपलोगों को बता दिया जाएगा कि कि समय को आए गया रिजल अब देखना यह है कि नतीजे पिछले साल के मुकाबले अच्छे आएंगा यह नहीं मेट्रिक के नतीजे तो मैं आप लोगों को बता दू दोस्तों नतीजा जो है क्योंकि इंटर्ट का रिजल 25 परसंट गया था पिछला साल शुवार 5.000 परसंट देखनेयों गिलाए 52 पड़ पर संद्स्ट और तो पचास परसंट पिछला साल मैटे का था तो इस इस भार तो लगमभग आएов 55 परसंट नए गष्राट 6... modest temporada छूर PHP कि 60% पक्का जाएगा आप लोग का रिजल्ट का परतिस्त तो आप लोग को बता दू दोस्तों कि 2017 में मैट्री के परिख्षा में कूल 50% विज्याथी सफल हुए थे चात्राओं की सफलता का परतिस्त यानि लर्की का 21.21% परतिस्त था और लर्कों का 28.91 यानि 29% लर्के पास विए थे और 21% लर्किया तो टोटल हो गया दोनों 50% मैं आप लोग को बता यह भी बता दो दोस्तों कि 2017 में मैट्री के रिजल्ट में पिछले साल के तुलना में 2015 की बात करो दोस्तों 2015 में तो हिला ही दिया था बिहार वोड ने 75% जल देकर 2015 से यह जो स्थिति गरवराया है अभी तक गयवराही रहा है तो आज किस वीडियो में दोस्तों इतना है था अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इसी तरह करने विज मैसा पाने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्याबाद